ओम शांती, डेट 36, 2024, प्रातह मुरली, अव्यक्त पापदादा, रिवाइस डेट 33, 2000, मधुबन, मन को दुरुस्त रखने के लिए बीच बीच में पांच सेकेंड भी निकाल कर मन की एक्सेसाइज करो। आज, दुर देशी बापदादा अपने साकार तुनिया के भिन भिन देशवासी बच्चों से मिलने आये है। बापदादा भिन भिन देशवासियों को एक देशवासी देख रहे है। चाहे कोई कहां से भी आये हो लेकिन सबसे पहले सभी एक ही देश से आये हो। तो अपना अनादी देश याद है ना? प्यारा लगता है ना? बाप के साथ साथ अपना अनादी देश भी बहुत प्यारा लगता है ना? बापदादा आज सभी बच्चों के पांच स्वरूप दीख रहे है। जानते हो पांच स्वरूप कौन से है? जानते हो ना? पांच मुखी ब्रह्मा का भी पूचन होता है तो बापदादा सभी बच्चों के पांच स्वरूप देख रहे हैं। पहला अनादी जोती बिंदू स्वरूप याद है ना? अपना स्वरूप भूल तो नहीं जाते। दूसरा है आदी देवता स्वरूप पहुंच कए देवता स्वरूप में। तीसरा मध्यम में पूच स्वरूप वह भी याद है। आप सबकी पूचा होती है या भारत वसियों की होती है। आपकी पूचा होती है कुमार सुनाओ आपकी पूचा होती है। तो तेसरा है पूच्छ स्वरोप, छोता है संगम युगी ब्राम्हन स्वरोप और लास्ट में है फरिष्टा स्वरोप. तो पांच ही स्वरोप याद आ गए? अच्छा, एक सेकेंड में यह पांच ही रूपों में अपने को अनुभव कर सकते हो? तो कर सकते हो या पांच ही स्वरोप कितने प्यारे है? जब चाहो जिस भी रूप में स्थित होने चाहो सोचा और अनुभव किया? या रूपानी मन की एक्सिसाइज है? आज कल सभी क्या करते है? एक्सिसाइज करते है ना? जैसे आदी में भी आपकी दुनिया में सत्युक में नाचरल चलते फिरते की एक्सिसाइज थी, खड़े होकर के वन, टू, थ्री एक्सिसाइज नहीं. तो अभी अन्त में भी बाब दादा मन की एक्सिसाइज कराते है। जैसे इस थोल एक्सिसाइज से तं तंतरुस्त रहता है ना? तो चलते फिरते या मन की एक्सिसाइज करते रहो। इसके लिए टाइं नहीं चाहिए। पांच सेकेंड कभी भी निकाल सकते हो या नहीं? ऐसा कोई बिसी है जो पांच सेकेंड भी नहीं निकाल सके? है कोई तो हाथ उठाओ. फिर तो नहीं कहेंगे क्या करे टाइम नहीं मिलता? यह तो नहीं कहेंगे ना? टाइम मिलता है, तो यह exercise बीच बीच में करो। किसी भी कार्य में हो पांच सेकेंड की यह मन की exercise करो। तो मन सदा ही दुरिस्त रहेगा, ठीक रहेगा। बापतादातों कहते हैं, हर घंटे में यह पांच सेकेंड की exercise करो। हो सकती है। देखो, सभी कह रहे हैं हो सकती है। याद रखना। ओम शांती भवन याद रखना, भूलना नहीं। तो जो मन की भिन भिन कम्प्लेन है न, क्या करें, मन नहीं टिकता। मन को मन बना देते हो। वजन करते हैं न, पहले समाने में पाव, सेर और मन होता था, आजकल बदल गया है। तो मन को मन बना देते हैं, बोज़ वाला और यह exercise करते रहेंगे, तो बिलकुल light हो जाएंगे, अभ्यास हो जाएगा। ब्रामहन शब्द याद आए, तो ब्रामहन जीवन के अनुभव में आ जाओ। फरिष्टा शब्द कहो तो फरिष्टा बन जाओ। मुश्किल है, नहीं है, कुमार बोलो थोड़ा मुश्किल है, आप फरिष्टे हो या नहीं, आप ही हो या दूसरे है, कितना बार फरिष्टा बने हो, अनगिनत बार बने हो, आप ही बने हो। अच्छा, अनगिनत बार की हुई बात को रिपीट करना क्या मुश्किल होता है, कभी कभी होता है, अभी यह अभ्यास करना, कहां भी हो पांच सिकंड मन को घुमाओ, चक्कर लगाओ, चकर लगाना तो अच्छा लगता है ना, टीचर्स ठीक है ना, राउंड लगाना आईगा ना, बस राउंड लगाओ फिर करम में लग जाओ, हर खंटे में राउंड लगाया फिर काम में लग जाओ, क्योंकि काम को तो छोड़ नहीं सकते है ना, ड्यूटी तो बचानी है, लेकिन पांच सेकेंड मिनिट भी नहीं सेकेंड नहीं निकल सकता है निकल सकता है यू एन की ओफिस में निकल सकता है मास्तर सर्वशक्तिवान हो तो मास्तर सर्वशक्तिवान क्या नहीं कर सकता बाप तदा को एक बात पर बच्चों को देख करके मीठी मीठी हसी आती है किस बात पर चालेंज करते हैं, पर्चा छपाते हैं, भाशन करते हैं, कोर्ष कराते हैं, क्या कराते हैं, हम विश्व को परिवर्थन करेंगे, यह तो सभी बोलते हैं ना या नहीं, सभी बोलते हैं या सिर्फ भाशन करने वाले बोलते हैं, तो एक तरफ कहते है, विश्व को परिवर्तन करेंगे, मास्टर सर्वशक्तिवान है, और दूसरे तरफ अपने मन को मेरा मन कहते है, मालिक है मन के और मास्टर सर्वशक्तिवान है, फिर भी कहते है, मुश्किल है, तो हसी नहीं आएगी, आएगी ना हसी, तो जिस समय सोचते हो मन नहीं मानता उस समय अपने उपर मुस्कुराना मन में कोई भी बात आती है तो बापताता ने दीखा है तीन लकीरे गाई हुई है एक पानी पर लकीर पानी पर लकीर देखी है लगाओ लकीर तो उसी समय मिट जाएगी लगाते तो है ना तो दूसरी है किसी भी कागस पर स्लेट पर कहां भी लकी लगाना और सबसे बड़ी लकीर है पत्थर पर लकीर पत्थर के लकीर मिट्ती बहुत मुश्किल है तो बापतादा देखते है कि कई बार पच्चे अपने ही मन के पत्थर के लकीर के मुआफिक पकी लकीर लगा देते है जो मिताते है लेकिन मिट्ती नहीं है ऐसी लकीर अच्छी है कितना वारी प्रतिक्या भी करते है अपसे नहीं करेंगे अपसे नहीं होगा लेकिन फिर फिर परवश हो जाते है इसलिए बापतादा को बच्चों पर घृणा नहीं आती है रहम आता है परवश हो जाते है तो परवश पर रहम आता है जब बापतादा ऐसे रहम भावसे बच्चों को देखते है तो ड्रामा के परदी पर क्या आ जाता है कब तक तो इसका उद्दर आप दो कब तक कुमार दे सकते है कब तक यह समाप्त होगा बहुत प्लान पनाते हो ना कुमार तो कब तक पता सकते हो आखिर भी यह कब तक बोलो जवाब आता है कब तक तादिया सुनाओ जब तक संगम्युग है तब तक थोड़ा थोड़ा रहेगा तो संगम्युग भी कब तक जब फरिष्टा बन जाएंगे वह भी कब तक बाबा बताए फरिष्टा बनना आपको है या बाप को तो इसका जवाब सोचना बाप को कहेंगे अब तयार है आधी माला में भी हाथ नहीं उठाया बाप दादा सदा ही बच्छों को संपन स्वरूप में देखने चाहते है जब कहती ही हो बाप ही मेरा संसार है यह तो सब कहते हो ना दूसरा भी कोई संसार है क्या बाप ही संसार है तो संसार के बाहर और क्या है सिर्फ संसकार परिवर्दन करने की बात है ब्रामणों के जीवन में मेच्छोरिटी विखन रूप बनता है संसकार चाहे अपना संसकार चाहे दूसरों का संसकार ज्यान सभी में है शक्तियां भी सभी के पास है लेकिन कारण क्या होता है जो शक्ति जिस समय कार्य में लानी चाहिए उस समय इमर्ज होने के बचाए थोड़ा पीछी इमर्ज होती है पीछी सोचते है कि या न कहकर या कहती तो बहुत अच्छा या करने के बचाए या करती तो बहुत अच्छा लेकिन जो समय पास होने का था वह तो निकल जाता है वैसे सभी अपने में शक्तियों को सोचते भी रहते हो सहन शक्ति या है निर्णई शक्ति या है ऐसे योज़ करना चाहिए सिर्फ थोड़े समय का अंतर पढ़ जाता है और दूसरी बात क्या होती है चलो एक बार समय पर शक्ति कार्य में नहीं आई और बात में महसूस भी किया कि या ना करके या करना चाहिए था समझ में आ जाता है पीछे लेकिन उस कलती को एक बार अनुभव करने के बाद आगे के लिए अनुभवी बन उसको अच्छी तरह से रियलाइस कर ले जो दुबारा नहीं हो फिर भी प्रोग्रिस हो सकती है उस समय समझ में आता है या रौंग है या राइट है लेकिन वही कलती दुबारा नहीं हो उसके लिए अपने आप से अच्छी तरह से रियलाइसेशन करना उसमें भी इतना फुल परसेंट पास नहीं होते और माया बड़ी चतुर है वही बात मानो आपमें सहनशक्ती कम है तो एसी ही बात जिसमें आपको सहनशक्ती यूज करना है एक बार आपने रियलाइस कर लिया लेकिन माया क्या करती है कि दूसरी बारी थोड़ा सा रूप बदली करके आती है होती वही बात है लेकिन जैसे आजकल के समाने में छीस वही पुरानी होती है लेकिन पॉलिश ऐसी कर देते है जो नई से भी नई दिखाई दे तो माया भी ऐसे पॉलिश करके आती है जो बात का रहस्य वही होता है मानो आप में एशिया आ गई एशिया भी भिन भिन रूप की है एक रूप की नहीं है तो बीच एशिया का ही होगा लेकिन और रूप में आएगी उसी रूप में नहीं आती है तो कई बार सोचते हैं कि या बात पहले वाली तो व थी ना या तो बात दोसरी होई ना लेकिन बीज वही होता है सिर्फ रूप परिवर्तित होता है उसके लिए कौन सी शक्ती चाहिए परक्ने की शक्ती उसके लिए बाप ताता ने पहले भी कहा है कि दो बातों का अटेंशन रखो एक सच्ची दिल सच्चाई अंदर नहीं रखो अंदर रखने से गास का गुबबारा भर जाता है और आखिर क्या होगा फटेगाना तो सच्ची दिल चलो आत्मों के आगे थोड़ा संकोच होता है थोड़ा शरम सा आता है पता नहीं मुझे किस दुष्टी से देखेंगे लेकिन सच्ची दिल से महसूस तासे बाप तादा के आगे रखो एसे नहीं मैंने बाप तादा को कह दिया यह गलती हो गई जैसे ओर्ड़ चलाते है हाँ मेरे से यह गलती हो गई ऐसे नहीं महसूस ता के शक्ती से सच्ची दिल से सिर्फ दिमाग से नहीं लेकिन दिल से अगर बाप तादा के आगे महसूस करते है तो दिल खाली हो जायेगी किछडा खतम बाती बड़ी नहीं होती है छोटी ही होती है लेकिन अगर आपकी दिल में छोटी छोटी बाते भी इकटी होती रहती है तो उनसे दिल भर जाती है खाली तो नहीं रहती है ना तो दिल खाली नहीं तो दिलारम कहां बैठेगा बैठने की जगा तो हो ना तो सच्छी दिल पर साहे ब्राजी जो हो जैसी हो जो हो जैसा हो बाबा आपका हो बाप दादा तो चानते ही है कि नंबर वार तो होने ही है इसलिए बाप दादा उस नजर से आपको नहीं देखेगा लेकिन सच्छी दिल और दूसरा कहा था सदा बुध्धी की लाइन क्लियर हो लाइन में डिस्टर्बेंस नहीं हो बाप दादा जो एक्स्ट्रा समय पर शक्ति देने चाहते है, दुआई देने चाहते है, एक्स्ट्रा मदद देने चाहते है, अगर डिस्टर्बंस होगी तो वह मिल नहीं सकेगी लाइन क्लियर ही नहीं है, क्लीन नहीं है, कट ओफ है, तो यह जो प्राप्ती होनी चाहिए, वह नहीं होती कई बच्चे कहते हैं, कहते नहीं है, तो सोचते है कोई-कोई आत्मा को बहुत सहयोग मिलता ब्राम्हणों का भी मिलता, बड़ों का भी मिलता, बाप दादा का भी मिलता, हमको कम मिलता है कारण क्या बाप तो दाता है सागर है जितना जो लेने चाहे बाप दाता के भंडारे में ताला चाबी नहीं है पहरेदार नहीं है बापा कहा जी हासिर बापा कहा लो दाता है ना दाता भी है और सागर भी है तो क्या कमी होगी इनहीं दो बातों की कमी होती है एक सची दिल, साफ दिल हो, छतुराई नहीं करो छतुराई बहुत करते है भिन भिन प्रकार की छतुराई करते है तो साफ दिल, सची दिल और दूसरा, बुध्धी के लाइन सदा चेक करो क्लियर है और क्लीन है आजकल के साइंस के साथनों में भी देखते होना थोड़ी भी डिस्टर्बिंस क्लियर नहीं करने देती तो यह जरूर करो और विशेश बात इस सेजन का लास्ट टर्न है ना इसलिए बता रहे है डबल विदेशियों के लिए ही नहीं है सब के लिए है लास्ट टर्न में आप सामने बैठे हो तो आपको ही कहना पड़ता है बापतादा ने देखा है कि एक संसकार या नेचर कहो नेचर तो हर एक की अपनी अपनी है लेकिन सर्वकास नही और सर्वपातों में संपन में सफल मन्सा में विज़ई और वानी में मधुरता तब आ सकती है जब इजी नेचर हो अलबेली नेचर नहीं अलबेलापन अलग चीज है इजी नेचर उसको कहा जाता है जैसा समय, जैसा व्यक्ति, जैसा सरकम्स्टांस उसको परक्ती होए अपने को इजी कर देवे इजी अर्थात मिलन्सार टाइड नेचर बहुत तूमच उफीशल नहीं उफीशल रहना अच्छा है तेकिन तूमच नहीं और समय पर जब समय ऐसा है उस समय अगर कोई उफीशल बन जाता है तो वह गुण के बचाए उनकी विशिशता उस समय नहीं लगती अपने को मौल्ड कर सके मिलन्सार हो सके चोटा हो बड़ा हो बड़े से बड़े पन में चल सके चोटे से चोटे पन में चल सके साथियों में साथी बन के चल सके बड़ों से रिकार्ड से चल सके इजी मौल्ड कर सके शरीर भी easy रखते है न तो जहां भी चाहो मुट जाते है और टाइट होगा तो मुट नहीं सकेगा अलबेले भी नहीं easy है तो जहां चाहे easy हो जाए अलबेला हो जाए नहीं बाप दादा ने कहाना easy हो जाओ तो easy हो गए ऐसे नहीं करना easy nature अर्थात जैसा समय वैसा अपना स्वरूप बना सके अच्छा डबल विदेशियों को अच्छा चांस मिला है सभी को ड्रिल याद है या भोल गई अभी अभी सभी यर ड्रिल करो लगाओ चकर अच्छा चारो और के सर्वश्रेष्ट आत्माओं को चारो और से याद प्यार समाचार भेजने वालों को बहुत अच्छे भिन भिन संबंद से स्नेह के पत्र और अपना हालचाल लिखा है सेवा समाचार उमंग प्लान बहुत अच्छे अच्छे लिखे है जो बाप दादा को मिल ही गए जिस प्यार से महनत से लिखा है तो जिन्होंने भी लिखा है वह हर एक अपने अपने नाम से बाप दादा का दिलाराम का दिल से याद प्यार स्वीकार करे बच्छों का प्यार बाप से और उसे पदम गुणा बाप का बच्छों से प्यार है और सदा अमर है स्नीही बच्छे ना बाप से अलग हो सकते है ना बाप बच्छों से अलग हो सकते है साथ है साथ ही रहेंगे चारों और के सदा स्वयम को बाप समान बनाने वाले सदा बाप के नैनों में, दिल में, मस्तक में समीब रहने वाले सदा एक बाप के संसार में रहने वाले सदा हर कदम में बाप दादा को फॉलो करने वाले सदा विजई थे, विजई है और विजई रहेंगे ऐसे निश्चय और नशे में रहने वाले ऐसे अती स्रेश्ट सिखिल अधे प्यारे ते प्यारे सर्व बच्चों को बाप तादा का याद प्यार और नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी मातपिता बापतादा को याद प्यार गुट मॉर्निंग और नमस्ते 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 वर्दान हर सेकेंड के हर संकल्प का महत्व जानकर जमा का खाता भरपूर करने वाली समर्थ आत्मा भव संगम्युक पर अविनाशी बाप द्वारा हर समय अविनाशी प्राप्तिया होती है सारे कल्प में ऐसा भाग्य प्राप्त करने का या एक ही समय है इसलिए आपका स्लोकन है अप नहीं तो कभी नहीं जो भी श्रेष्ट कार्य करना है वो अभी करना है इस स्मृति से कभी भी समय, संकल्प व करम यर्थ नहीं कवाएंगे समर्थ संकल्पों से जमा का खाता भरपूर हो जायेगा और आत्मा समर्थ बन जायेगी स्लोकन हर बोल हर करम की अलव किक्ता ही पवित्रता है साधा रन्ता को अलव किक्ता में परिवर्थन कर दो ओं शाति